नमस्कार, जय हिंद। Study Bharat में आपका स्वागत है। Ugc net के न्यू रूल्स बिग चेंजेस के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। दो बिग चेंजेस हैं इस वीडियो के अंदर, तो क्या नियम बदले हैं पूरा डिस्कस करेंगे। वीडियो को ध्यान से देखिए, अंत तक बने रहिए, आपको सारी नॉलेज मिल जाएगी। Ugc net exam की तैयारी के लिए लीजिए सबसे बेस्ट पीडीएफ नोट्स Paper 1 के लिए, जिसकी कॉस्ट है सेवन फिफ्टी रुपीज़। ना तो आपको कोई बुक पढ़ने हैं, ना ही कोई नोट्स बनाने हैं, इसमें आपको पूरा कोर्स कवर किया जाएगा। आपको इसमें 10 मिनट का थ्योरी पीडीएफ नोट्स मिलेगा, प्रीवियस क्वेश्चन मिलेगा, मॉक टेस्ट मिलेगा, सब कुछ आपको दिया जाएगा सेवन फिफ्टी रुपीज़ में। पेपर 2 के ये सब्जेक्ट लिखे हैं, इसकी कॉस्ट है पंद्रह सौ रुपये। इसमें आपको पूरा fully updated best PDF notes मिलेगा आपके व्हाट्सअप पे। आपको हमें इस नंबर पे कॉन्टैक्ट और व्हाट्सअप करना है, आपको लिखना है बेस्ट पीडीएफ नोट्स, आपको पूरी जानकारी यहाँ पे मिल जाएगी। सो देखिए, मैं हूँ यूजीसी की इन्फॉर्मेशन बुलेटिन पे। तो यहाँ पे आपको मैं बता दूँ कि इस साल का सबसे बड़ा अपडेट तो पहला तो ये है कि आपके 3 एग्ज़ाम होंगे। एक तो दिसंबर वाला जो एग्ज़ाम हो रहा है फरवरी से मार्च के बीच में, ठीक है, यानी कि दिसंबर 2022 का। उसके बाद देखिए आएगा जून 2023 का, जो जून में ही होगा। उसके बाद फिर आएगा दिसंबर 2023 का। यानी कि आपकी पांचों उंगलियां घी में हैं। कहने का मतलब क्या है कि जो अभी हम 2020, 21, 22 में हमने एक एक एग्ज़ाम दिया था हर साल, तो अभी हमारे 3 एग्ज़ाम होंगे इस बार। दिसंबर 2022 भी कवर है, जून 2023 भी कवर है और दिसंबर 2023 भी यहाँ पे कवर है। आपके पास चांस ही चांस है, तो आप किसी भी चांस को मिस मत करिए। आपके पास इतने सारे चांसेस हैं, तो आप ईजिली जो है नेट जेआरएफ क्वालिफाई कर सकते हैं। तो ज़ोर लगा दीजिए पूरा यहाँ पे, ठीक है। तो ये था पहला अपडेट। दूसरे अपडेट की यहाँ पे देखिए बात करते हैं, जो मेजर चीज़ क्या चेंज हुई है यहाँ पे। देखिए यहाँ पे मेजर चीज़ ये चेंज हुई है जो आपका एज लिमिट है। मैंने पहले भी इसके ऊपर वीडियो बनाया था, लेकिन स्टूडेंट को कन्फ्यूज़न थी, वो कह रहे थे कि नहीं अभी फिर से 31 कर दी गई। 31 नहीं है, देखिए इससे पहले देखिए 30 थी, फिर 31 हो गई थी जब कोरोना टाइम आया, जब हमारा मर्ज सेशन हो गया। फिर से अभी देखिए 30 यहाँ पे एज कर दी गई है। तो जो बच्चे 31 ईयर के हो चुके हैं तो वो यहाँ पे जेआरएफ नहीं भर सकते, ठीक है, वो जेआरएफ नहीं भर सकते। जो 30 साल के हैं, 1 फरवरी 2023 तक जो 30 साल के हैं वही यहाँ पे फॉर्म फिल कर सकते हैं, ठीक है स्टूडेंट। तो अगर मान लीजिए कि यहाँ पे लिखा है ना first day of the month in which the examination is in concluded, ठीक है, तो यहाँ पे आपके साल 30 साल तक होनी चाहिए। मान लीजिए कि आप जून मंथ में 31 साल के होंगे, अभी आप 30 साल के हैं, तो 1 फरवरी के अकॉर्डिंग आप अभी एग्ज़ाम फिल कर सकते हैं, क्योंकि 1 फरवरी तक आप 30 साल के हैं, ठीक है। तो ये बात है, तो यहाँ पे 30 साल यहाँ पे कर दी गई है। तो नेक्स्ट मेजर अपडेट की हम बात करते हैं आगे, वो लास्ट अपडेट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट है वो।
सो, दूसरा अपडेट यहाँ पे देखिए क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट है, यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे लिखा है कि the candidates with in with master degree in humanities in including language. अब देखिए ह्यूमैनिटीज़ का मतलब है कि जो आर्ट्स के सब्जेक्ट हैं, जिन बच्चों ने आर्ट्स के सब्जेक्ट में इंक्लूडिंग लैंग्वेज में मास्टर डिग्री ली है, ठीक है, जिन बच्चों ने मास्टर डिग्री की है ह्यूमैनिटीज़ में लैंग्वेज के साथ, यानी कि लैंग्वेज जो आपका सब्जेक्ट है, जो आपकी लैंग्वेज थी, है ना, लिंग्विस्टिक जो एग्ज़ाम होते हैं, उनके साथ अगर आपने साथ में सोशल साइंस किया है तो आप वुमेन स्टडी एग्ज़ाम भर सकते हैं। देखिए होता है ना कि वुमेन स्टडी सब्जेक्ट तो है, लेकिन इसे भरेगा कौन, फिल कौन कर सकता है, है ना। तो अगर आपने सोशल साइंस की हो वो, अगर आपने ह्यूमैनिटीज़ में मास्टर डिग्री की है, साथ में अगर आपने कोई भी लैंग्वेज रखी है, तो आप वुमेन स्टडी में भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने सोशल साइंस की है तो आप एलिजिबल है वुमेन स्टडी सब्जेक्ट को करने के लिए, फिल करने के लिए। और अगर आपने मास्टर डिग्री की है ह्यूमैनिटीज़ में, तब भी आप इसमें फिल कर सकते हैं। ये सबसे बड़ा अपडेट है। उसके बाद देखिए इंडियन नॉलेज सिस्टम, ठीक है, नया सब्जेक्ट लॉन्च किया गया है। सब्जेक्ट कोड है इसका 103, इसे इंट्रोड्यूस किया गया है 25/10, यानी कि 25 अक्टूबर को 2022 को इसे ऐड किया गया है। तो अभी हमारे देखिए 83 सब्जेक्ट हैं, पिछली बार भी 83 थे, देखिए इस बार इसे कंफर्म कर दिया गया है। तो 83 सब्जेक्ट हैं हमारे टोटल, जिसमें आप देख सकते हैं कि इंडियन नॉलेज सिस्टम को भी यहाँ पे लाया गया है। तो आप इंडियन नॉलेज सिस्टम जो स्टूडेंट हैं जिनका ये कोड है तो वो भी इसमें फिल कर सकते हैं। आपको मैं अगली वीडियो में क्लियरली बताऊंगा कि इंडियन नॉलेज सिस्टम और कौन से स्टूडेंट भर सकते हैं, ठीक है। ये देखिए नया सब्जेक्ट है, बहुत सारे स्टूडेंट पूछते हैं कि कौन स्टूडेंट ऐसे हैं जो इंडियन नॉलेज सिस्टम फिल कर सकते हैं। तो फिलहाल इंडियन नॉलेज सिस्टम तो आपको मैंने बता दिया, और साथ में देखिए जो बच्चे मास्टर डिग्री ह्यूमैनिटीज़ में कर चुके हैं और सोशल साइंस से जिन्होंने किया है तो वो वुमेन स्टडी भी भर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है, इंडियन नॉलेज सिस्टम देखिए नया आया है, इसका सब्जेक्ट है 103 सब्जेक्ट कोड। तो बाकी आपके जितने भी यहाँ पे देखिए कोड यहाँ पे लिखे हुए हैं, अगर आपको कोड नहीं पता तो आप यहाँ पे, पे जाके देख सकते हैं। अगर आपको सिलेबस डाउनलोड करना है लेटेस्ट वाला तो आपको इस वेबसाइट पे जाना है, तो आप इसलिए सिलेबस को डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये थे आज के अपडेट। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे अपडेट्स और अपडेट्स के बारे में, तो आप बने रहिए हमारे साथ, आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी Ugc NET के रिगार्डिंग और आपको कहीं भी, भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। सो टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।